Hello friends, welcome back to PC study channel. Friends, आज लोग बात करने वाले हैं UP polytechnic eighth round counselling के बारे में। दोस्तों, जैसा आप लोगों को पता है कि 8th round का रिजल्ट जो है कल आप लोगों का आ रहा है, तो कब तक कल रिजल्ट आ जाएगा और कल जो है कितने rank वालों को मिल सकता है, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरे अंत तक देखिएगा, बाकी चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आपको और भी अपडेट मिल पाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि आप लोगों का जो है, सबसे पहले यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं कि कल नोटिस में मेंशन है कि कल आप लोगों का आ रहा है छब्बीस तारीख को, ठीक है। और एक चीज़ ध्यान रखना फ्रेंड्स, यदि आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है तो आपको फ्रीज करना ही पड़ेगा, आप फ्लोट नहीं कर सकते हो, ठीक है। इस बातों का ख्याल रखना है। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको जो है यदि आपको कॉलेज मिल जाता है तो आप जो है सत्ताईस से अट्ठाईस तक जाके जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है, क्योंकि फ्रेंड्स आज एक स्टूडेंट का मैसेज आया था सर भूल गए, याद ही नहीं रहा मुझे, जो है यहाँ पे पता ही नहीं चला जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो ऐसा मत करना आप, यदि कॉलेज मिलता है तो कम टाइम दिया जाता है वेरिफिकेशन के लिए, इसलिए टाइम पे वेरिफिकेशन ज़रूर करा लें, जिससे आपकी एडमिशन होने में कोई परेशानी ना हो, ठीक है। और यहाँ पे फी डिपॉजिट आपको सत्ताईस से उनतीस तक करना है, ओके। एंड अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, जो है आप लोगों का जो है कब तक रिजल्ट आ जाएगा कल। तो देखा जाए तो फ्रेंड्स आप लोगों का रिजल्ट जो है चार से पाँच बजे तक आएगा, ठीक है। और इस बार फ्रेंड्स यदि आप एस सी एस टी से हो, एस सी एस टी से हो तो यदि आपका एक लाख rank है, ठीक है ना, तो भी आपको कॉलेज मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। यदि आप B C one B C two से हो तो फ्रेंड्स यदि आपका rank सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार तक है तो आपको कॉलेज मिल जाएगा कहीं ना कहीं। डिपेंड ये करता है कि आपने मैक्सिमम कॉलेज को सिलेक्ट किया है या फिर नहीं किया है, तो ये चीज़ें हैं। बाकी फ्रेंड्स कोई भी ऑफिशियली जो है यहाँ पे आ, इसके बाद कोई आता है 8th round के बाद यदि कोई ऑफिशियली अपडेट आता है 9th round को लेकर के तो हम आपको बताएंगे। बाकी 8th round पे फोकस कीजिए और I hope कि आप लोगों को 8th round में सारे स्टूडेंट को लगभग में कॉलेज मिल जाए। So best of luck. So मिलते हैं कल लाइव सेशन में। So thank you so much, thank you.